हलो फ्रेंड्स गुड मॉनिंग आज मैं फिर से आगए एक नया वीडियो लेकि आज मैंने बीट रूट ट्रेट बनाई है जिसका डीटेल रीडियो आपको मेरे यूटूब चैनल पर मिल जाएगा प्लीज मेरे यूटूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीज मैंने एक मेडियम साइज का बीट लिया है उसको अच्छे से पील कर लिया पील करने के बद एक दू पानी से वाश करना है अच्छे से मिटी नारा इसी साब से आप वाश कर दीदी ता रूट बड़ बट रूट के दूपास जो ग्रेटर होता है बड़ा वाला च्छोटा जैसी लच्छे चाहिए उस हिसाब से आपको करना है मैंने छोटा वाला ग्रेट कर दिया उसको अच्छे से पतले पतले लच्छी और ज्चे और चंक्स बनजयाते थे आपको जितनी मात्रव में बीट चाहिए उतनी मात्रव मैं अप ले सकते हैं मैंने एक पूरा बीट नहीं लिया है, आदे से थोड़ा ज्यादा लिया है, फिर डो टेबल स्पूंग दही डाला है, हमें थोड़ा गाड़ा दही डालना है, पानी वाला दही नहीं डालना है, पानी वाला दही डालने से क्या हुए, खटा हो जाता है, हम थोड़ा थीक दही जो ठीकने से थोड़ी हमें रनी करनी जो खाने में मज़ा है हमें थोड़ा पानी डाल के अच्छे से हिलाईए और बीट रूट दही और पानी का मिक्स्चर अच्छे से सैट हो जाए तब तक आपको मिलाना है फिर एक तड़का तयार कीजिए ऑली ओई लीचे ऑली ओई को थ आप देख सकते हैं इसका कलर की इतना अच्छा आया है पॉपल देखते ही खाने का मन करता है फिर इसके बाद मैंने इसके अंदर वाइट वाले तील एड़ किये क्योंकि जो पॉपल कलर के साथ जो वाइट कॉमिनेशन है बहुत ही अच्छा लगता है फिर हरा धनिया एक जो मल्टी सीट सोते जैसे पंकें सीड़ पपाया सीड़ वो सारे सीड़ एड़ किये है अब चाहे तो इसके अंदर नमक आड़ कर सकते मैं इसमें नमक नहीं आड़ किया ऐसे ही एड़ किया अब ऐसे भी खा सकते है थेंक्यू फोर वाचिंग माई वीडियो है वनाइस दे बढ़ाई